हेलो मित्रों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अपने घर में सकुशल होंगे। हम लोग भी बहुत बढ़िया है। स्वागत है आपका आज के vlog में। और vlog की शुरुआत देखिए कैसे हो रही है, जैसे हर एक माँ की होती है। सुबह सुबह बिस्तर जो है पूरा फैला हुआ है और देखिए हम लोग ना कितनी सारी तकियाएँ लेते हैं। मतलब हम दो जने चार तकिया होती है, एक टेडी होता है, कंबल होता है साथ में, या कंफर्टर होता है, कुछ भी होता है। तो आज मेरा डे था जो बेडशीट है ना उसको चेंज करने का, तो मैंने बेडशीट वाली निकाल दी थी और एक स्काई ब्लू कलर की बेडशीट जो है ना वो बिछा रही थी। लाइट कलर की बेडशीट मुझे बहुत अच्छी लगती है, लेकिन लाइट कलर की बेडशीट ना बहुत जल्दी गंदी हो जाती है। ये भी देखना दो दिन में ही ना गंदी हो जाएगी, उसके बाद मुझे तुरंत चेंज करना पड़ेगा फिर से। और आज थी दक्ष की स्कूल की छुट्टी, तो वो थोड़ा सा हेल्प कर रहा था मेरी जो है ना video बनाने में। यहाँ पर देखिए बेडशीट अभी मैंने चेंज कर ली है और आज लड़के को मैंने अपने बना रखा था कैमरा मैन। थोड़ी सी मेरी आवाज़ आप लोगों को अजीब सी लग रही होगी क्योंकि मुझे हो रही है खांसी, गले में खराश। और ये वाली जो चादर है ना जो मैं अभी तय कर रही हूँ, मतलब ये ना गरम वाली चादर है, अंगूरा टाइप कहते हैं इसको यहाँ। ये मैंने बहुत साल पहले ख़रीदी, करीबन दस साल पहले दो खरीदी थी, उसमें से एक मैंने अपने भाई को दे दी थी जब वो बैंगलोर रहने के लिए गया था, मतलब बैंगलोर में जॉब कर रहा था। और ये सोफ़े का जो कवर है इसको भी सही कर रही हूँ क्योंकि यहाँ पर ना दक्ष ने बैठ के इसे ख़राब कर दिया था। ये मैंने अपने सोफ़े का ना एक सेट अंदर ही रखा हुआ है क्योंकि ना बाहर जब हमने डाइनिंग टेबल लगाया तो स्पेस तो था, बट मुझे ना खुला खुला थोड़ा सा हो जगह तो अच्छा लगता है, तो इसलिए मैंने इसको यहाँ पर खसका दिया। और यहाँ पर भी सही लग रहा है ये। और दक्ष की यूनिफॉर्म मैंने अंदर ही फैलाई थी कि ये स्कूल पहन के जाएगा, बट इसकी स्कूल की छुट्टी हो गई थी, लेकिन इसकी ऑनलाइन क्लास होंगी अभी, इसीलिए मैं जल्दी जल्दी अपना काम निपटा ले रही हूँ। जल्दी जल्दी क्या, वैसे भी सुबह उठते ही मैं ये सब काम फटाफट से करती हूँ। तो चादर वगैरह मैंने मशीन में डाल दी थी, मशीन चला दी थी मैंने धोने के लिए। अभी मैं आ गई थी किचन में चाय बनाने के लिए। सबसे पहले चाहिए होती है चाय। तो यहाँ पर देखिए आज पूरा प्रोसेस आप लोगों को किचन में दिखने वाला है, चाय कैसे बनाती हूँ। इसके अंदर छोटी सी एक चम्मच है, बहुत छोटी सी, मतलब चम्मच नहीं कहेंगे, प्लास्टिक की कुछ गोल गोल सी है, उससे दो चम्मच में चीनी डालती हूँ और थोड़ी सी एक इलायची डालती हूँ और चाय पत्ती डालती हूँ आधा चम्मच करीबन। अदरक और काली मिर्च भी डालती हूँ। हाँ, मुझे ना गर्मियों में भी ये सारी चीज़ें ज़रूर चाहिए होती है, वरना ना मुझे वो स्वाद नहीं आता। बहुत ज़्यादा नहीं डालती हूँ, अपने हिसाब से डालती हूँ, अपने अकॉर्डिंग से जितना मुझे चाहिए होता है। और आजकल मैंने चाय बहुत कम कर दी है, एक चाय पीती हूँ मैं, और कभी पी लिया तो एक शाम को पी लिया, अदरवाइज़ नहीं पीती मैं ज़्यादा चाय। देखो काली मिर्च है ना, मैं ये भी डालूँगी, इसका पाउडर भी डालूँगी इसमें थोड़ा सा। और चाय के साथ कुछ नहीं चाहिए होता है, सुबह मुझे सिर्फ चाय चाहिए होती है और मेरा मोबाइल का जो फ़ोन है, मोबाइल का फ़ोन मतलब मोबाइल फ़ोन जो है वो चाहिए होता है। उसमें मैं अपना व्लॉगिंग का काम करती हूँ, थोड़ा फेसबुक, इंस्टाग्राम, रील्स चेक करना, कमेंट्स चेक करना आप लोगों के, ये सारी चीज़ें मैं करती हूँ। और अदरक कितना भी महंगा हो जाए, मेरे घर में अदरक ज़रूर आता है चाय के लिए। मेरी मम्मी मुझसे कहती भी है इतना महंगा अदरक हो रहा है, अभी भी ना करीबन दो सौ अस्सी रुपये किलो शायद मेरे ख्याल से अदरक हो रहा है। अ, तो मैं फिर भी लेके आई हूँ। मम्मी कहती है इतना महंगा अदरक है, फिर भी लेके आती है। तो मम्मी मुझसे कहती है जब मैं खटीमा जाती हूँ कि तू बिना अदरक की चाय पीती नहीं है और अदरक इतना महँगा हो रहा है, हमारे घर में अदरक भी नहीं है तो तू वहीं से अदरक लेके आना, तो मैं अदरक ले जाती हूँ यहाँ से। और क्योंकि मम्मी लोगों के यहाँ ना सब्जी वगैरह की मार्केट काफ़ी दूर है, मतलब मेन मार्केट खटीमा जाना पड़ता है, या जब कोई लोकल मार्केट लगती है सैटरडे संडे पता नहीं कौन सी मार्केट लगती है तब जाती है मम्मी सब्जी लेने के लिए। तो मैं यहाँ से अपना अदरक का टुकड़ा हमेशा लेके जाती हूँ क्योंकि मुझे पता है मुझे बिना अदरक की चाय अच्छी नहीं लगेगी और मैं किसी के हाथ की चाय पीती भी नहीं हूँ। और ये मेरा डिटॉक्स वाटर है जो कल बच गया था, मैं ज़्यादा नहीं पी पाई थी, तो मैंने इसको भी बाहर निकाल दिया है। बाद में जब ये नॉर्मल हो जाएगा तब मैं इसको पीऊँगी। और मग में निकाला जा रहा है दक्ष के लिए दूध, उसके लिए दूध गर्म होगा इसी फ्राई पैन में जिसमें मेरी चाय बन रही है। तो यहाँ पर देखिए चाय उबल चुकी है, दूध मैंने इसमें डाल दिया था। मस्त अच्छे से पकाओ चाय को ना तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और मैं सच बता रही हूँ, हर हिंदुस्तानी को, हर पहाड़ी को, मतलब हर हिंदुस्तानी को सुबह तो चाय चाहिए ही होती है जहाँ तक मुझे लगता है। और सही भी है, ये सही भी है या नहीं है मुझे नहीं पता, बट मेरे लिए काफ़ी सही है। तो दक्ष को चाहिए होता है सुबह सुबह चाय के साथ कुछ ना कुछ खाने के लिए, तो ज़्यादातर मैं इसको बिस्किट ही देती हूँ। और आजकल इसको ना ये क्रीम वाला बिस्किट जो है चॉकलेट फ्लेवर का, ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है, तो मैंने इसके लिए यही निकाल दिया है। अभी मैं इसमें ही इसका जो है दूध भी गर्म करने के लिए रख दूँगी, चाय पत्ती फेंक दूँगी साइड में। और यहाँ पर देखो मैंने इसके लिए दूध गर्म करने के लिए रख दिया। अच्छा देखो मेरे फ्राई पैन, कप, मग, सारे बर्तन सब सही होंगे, सिर्फ एक कढ़ाई है जिसका एक हैंडल नहीं है ना, तो उसके लिए सब लोग बोलते हैं तो मुझे बुरा भी लगता है, बट वो भी मैं जल्दी ले आऊँगी। मैं ना ऐसा मेरे माइंड में रहता नहीं है, मैं भूल जाती हूँ कि मुझे लाना है करके, माइंड में नहीं रहता, लेकिन मैं जल्दी ले आऊँगी। और देखो दक्ष के लिए मैंने बिस्किट यहाँ पर प्लेट में जो है भर के खाली कर दिए हैं। ये लड़का खाएगा या नहीं खाएगा वो पता नहीं है, लेकिन मैं इसको खिला के रहूँगी क्योंकि इसके बाद है इसकी ऑनलाइन क्लासेस, और ऑनलाइन क्लासेस में ज़्यादा ब्रेक मिलता नहीं है, तो इसीलिए ये खा के बैठ जाएगा ना तो ज़्यादा सही रहेगा। तो यहाँ पे ट्रे में रख दिया है दक्ष के लिए मग, चीनी डाल के। पहले हॉर्लिक्स वाला दूध पीता था, लेकिन अब एक आदत छूट गई है कि बिना हॉर्लिक्स का दूध पीता है, और धीरे धीरे चीनी वाला भी दूध बंद करवा दूंगी या चीनी बहुत कम कर दूंगी। वैसे कम ही डालती हूँ मैं, ज़्यादा नहीं डालती। तो हम लोग चले अंदर अपना क्वालिटी टाइम स्पेंड करने के लिए। ये टाइम ना मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है, अपना मॉर्निंग का टाइम सबसे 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 ज़्यादा फेवरेट टाइम है मेरा ये वाला, जिसमें मैं होती हूँ, मेरी चाय होती है, मेरा फ़ोन होता है और मेरा बेटा होता है मेरे साथ, बस और कुछ नहीं चाहिए मुझे लाइफ में, बहुत सुकून मिलता है। तो अभी यहाँ पर अपना ब्रेकफास्ट कर रहा है और कैसा मुंह बना रहा है। जैसे इसे पता चला ना मैं वीडियो बना रही हूँ, तो ये अभी भी ना तेरह साल का हो गया है, लेकिन इसकी हरकतें ना छोटा पाँच साल के बच्चों की जैसी ही है, अभी भी वैसा ही करता है, बट ठीक है, अच्छा लगता है, क्यूट लगता है। तो मैं इसको बोली हूँ तूने बिस्किट तो सारे खा दिए, दूध अभी तक पिया नहीं। अभी देखो चम्मच ऐसे ऊपर कर रहा है, दूध गिर जाएगा या कुछ हो जाएगा, बट लड़का सुनता कहाँ है। बट ठीक है, इसे ही तो बचपन कहते हैं ना। बचपन में यही यादें होती हैं जो बड़े होकर हम याद करते हैं कि हम ऐसा वैसा करते थे करके। तो साथ में मैं भी यहाँ पर अपनी चाय पी रही हूँ।
उसके बाद मुझे बालों में लगाना है बहुत सारा तेल, सिंपल सरसों का तेल लगाती हूँ मैं, कोई तेल नहीं लगाती हूँ। अच्छा आप लोग बताइए आपके कौन सी एज में सबसे ज़्यादा अच्छे बाल थे, मतलब सबसे ज़्यादा बाल ग्रोथ करते थे या टूटते नहीं थे? मेरे बाल ना तीन चार साल से इतने टूटने लग गए हैं, मैं सच बता रही हूँ। पहले मैं कंघी करती थी ना, मेरे बाल बिल्कुल भी नहीं टूटते थे, एक या दो बाल मुश्किल से टूट गया टूट गया। और अब कंघी बालों में लगाते ही इतना गुच्छा आ जाता है, मतलब मैं आपको बता नहीं सकती। तीन चार साल से मतलब बहुत बाल टूट रहे हैं। पहले बचपन में बाल बहुत अच्छे थे, जब मेरी मम्मी मेरे बालों में तेल लगाती थी ना, तब मेरे बाल बहुत ज़्यादा हेल्दी थे, बहुत ही अच्छे थे। तब मेरे बाल किसी से बनते भी नहीं थे सिवाय मेरी मम्मी के। और अब तो खाली पूंछ जैसी रह गई है और कुछ नहीं, आपको खाली लंबे दिख रहे हैं बट पतले हैं बहुत ज़्यादा। यहाँ पर दक्ष की ऑनलाइन क्लास अभी ओवर हो गई थी, ब्रेक ब्रेक चल रहा था, ब्रेक कह रही हूँ, <laughs> गैप हो गया था थोड़ा सा, और एक ही फ़ोन है उसी से ही ऑनलाइन क्लास कर रहा था। और उसी से फिर मैंने जैसे इसकी क्लास ख़त्म हुई तो मैंने इसका व्लॉग बना लिया। टाइम देख रहा था अभी कितना टाइम है दूसरी क्लास स्टार्ट होने में, तब तक मैं थोड़ा सा रेस्ट करूँगा, आराम करूँगा, लेटूँगा। और फ़ोन एक होने की वजह से ना बहुत सारी दिक्कत है। देखो बहुत सारी चीज़ें हैं, इंसान क्या क्या लेगा। अभी देखो फ़ोन भी लेना है हमने एक, तो देखेंगे उसको कब लेंगे। और निक्कर इसने घर का ही पहना हुआ है और टी शर्ट स्कूल की पहनी है। मैं बैठे बैठे बोर हो रही थी तो मैंने नील पेंट लगा लिया। आप लोग बताना कैसी लग रही है। मैंने सिल्वर कलर लगाया था स्पार्कल वाला, उसके ऊपर से मैंने गोल्डन कलर लगा दिया। तो दक्ष मुझे कह रहा था ऐसे ऐसे करके दिखाओ आप हाथ, तो मैं ऐसे ऐसे करके इसको दिखा रही थी। कह रहा था कैमरे के आगे ऐसे ऐसे करके मारूँ, बट मुझसे हो नहीं रहा था जो चीज़ ये कह रहा था। फिलहाल तो मैं चल रही हूँ अपने रूम की तरफ को। फ़ोन चार्ज में लगाया हुआ है, थोड़ा सा पंखे की जो है ना हवा खाते हैं, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। और ये लड़का हमेशा मेरी हवा जो है ना कवर कर लेता है पंखे के आगे आके। और ये कुर्ती पहन के बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हो रहा था। जैसे ही क्लास ओवर हुई तो इसने बोला मम्मी मुझे खाना दे दो। मैं इतनी बोर हो रही थी ना, मैंने घर में बहुत सारा काम कर लिया था, जैसे दाल चावल इसके लिए मैंने बना के रख दिया था। मेरा मन अभी खाने का था नहीं, तो इसने बोला आप मुझे दे दो, क्योंकि इसने ना सुबह खाली दूध और बिस्किट ही खाए थे, आप लोगों ने देखा था अभी। तो इसके लिए मैंने बनाई थी दाल, काली वाली मलका की दाल। इसको ऐसे ही समझ में आता है काली दाल या पीली दाल। अब तो थोड़ा थोड़ा नाम याद हो गए, वरना नाम याद नहीं होते। बचपन में हम भी ऐसा ही बोलते थे। और सिर्फ हींग और जीरे वाली दाल इसको ज़्यादा पसंद है, तो ज़्यादातर मेरे घर में सिर्फ हींग और जीरे वाली दाल बनती है, जो बहुत सिंपल सोवर टेस्टी बहुत अच्छी होती है। और आज देखिए मैं ना इसको मार रही हूँ, और मैं इसको क्यों मार रही हूँ ना, ये मैं आप लोगों को नेक्स्ट पार्ट में दिखाऊंगी। इसने एक इतना गंदा काम किया है पिटाई वाला, नेक्स्ट पार्ट में क्या दिखाऊंगी, मैंने आप लोगों को अभी दिखा दिया कि इसने मेरी कुर्ती फाड़ दी, जिसके बारे में मैं आप लोगों को अभी थोड़ी देर पहले ही कह रही थी कि मेरी ये कुर्ती से मुझे बहुत कंफर्टेबल फील हो रहा है। इतने में देखो इसने मेरी कुर्ती फाड़ दी, और ये नई कुर्ती है, मैंने इसे सिर्फ दो या तीन बार ही पहना है। अब बताओ आप लोग मैं इसका क्या करूँ।